ब्रेक के वाल आपका स्वागत है जिला कांगडा और सुलह विधानसवा की कोना पंचायत के बाशन्दों को आने जाने के लिए न्यूगन नदी पर पुल नहीं होने के कारिन बरसात की दिनों में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है खास कर बच्चों, गरब वती और बिमार बुजर्गों को बरसात की दिनों में इस लोहे एवं लकडी के पुल बह जाने पर अकसर ग्रामिनों को बस पकड़ने के लिए बस टॉप तक जाने के लिए ग्रामिनों को पांस किलोमीटर का चक्कर लेदाना पड़ता है जिला कांगडा और सुलह विधान सवाक शेतर के कोना पंचायत में बाशिंदों को अपने आने जाने के लिए न्यूगल नदी पर पुल नहीं होने के कारण बरसात के दिनों में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है खास कर बच्चों, गर्वती महिलाओं और बिमार बुदूर्गों को समस्या को देखते हुए गरामिनों ने खुद न्यूगल नदी पर 20 मिटर लंबा लोहे और लकडी का बरसात के दिनों में पुल बनाया था इसे अब वे एक घंटे की दुरी महज 10 मिट में तैय कर सकते हैं कोना पंचायत के बसिंदों ने वर्षों से न्यूगल नदी पर स्थाई पुल की मांग की है न्यूगल नदी पर लोहे और लकडी का पुल बनाने में लगबग हर साल 20 से 25 जार रुपे का खर्च आता है जिसे गाओं के लोगों ने खुद ही मिल कर वहन करते हैं ये पुल हर साल नदी में बरसात के दिनों में बह जाता है इस लकडी और लोहे की पुलिया से रो जाना बड़ी तदाद में लोग नदी पारकर अपने कारेकशितर और काम से थुरल कॉलेज बस टॉप तक जाते हैं पंचायत वरसियों का कहना है कि न्यूगल नदी पर स्थाई पुल के निर्मान की मांग वर्षों से वे सरकार से कर रहे हैं परंतु आज तक उनकी मांग नहीं मानी गई पंचायत के लोगों को हर साल नदी पर लोहे और लकडी की पुलिया बनाने में लगभग 20-25 जार रपे का खरचाता है जिस से वे स्वेम वहन करते हैं परंतु बरसाद के दिनों में पुलिया बह जाती है जिस कारण गरामीनों को बस पकड़ने के लिए लगभग 5 किलोमेटर का चकर लगाना पड़ता है जो की जंगल वाला रास्ता भी है कोना पंचायच के लोगों ने मुक्य मंतरी से यहां स्टाइप निर्मान करने की मांग की है और कहा की पुल बन जाने से उन्हें आने जाने की अच्छी सुविदा होगी और लगभग आदा दरजन गाओं के लोगों को इसका लाब भी मिलेगा कि कई बार जो नदी आने के बार वो भी बह जाता है तो मेरे अरनोध है मंतरी जी से कि यहां पे एक पुल का निर्मान किया जाए